पुनरुत्थान दिवस की आप सबों को हार्दिक शुभकामनाएँ। और आज सुबह के समय परमेश्वर के वचन से हम कुछ बातों पर <clears throat> ध्यान करेंगे। और आज का वचन हम देखेंगे मरकुस रचित सुसमाचार उसके 16 अध्याय के दो वचन से चार वचन तक हम लोग पढ़ेंगे। यहाँ इस प्रकार से लिखा है, सप्ताह के पहले दिन बड़े भोर जब सूरज निकला ही था, वे कब्र पर आईं और आपस में कहती थीं, हमारे लिए कब्र के द्वार पर से पत्थर कौन लुढ़काएगा? जब उन्होंने आंख उठाई तो देखा कि पत्थर लुढ़का हुआ है, वह बहुत ही बड़ा था। प्यारो, हम परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं इस सुंदर वचन के लिए। जैसा कि हम अभी परसों हम लोगों ने गुड फ्राइडे को मनाया और उस दिन हम लोगों ने प्रभु यीशु मसीह के मृत्यु के दिन का स्मरण किया और हम लोगों ने देखा कि किस प्रकार प्रभु यीशु मसीह मानव जाति के पापों को अपने ऊपर लेके कलवरी के क्रूस पर वो बलिदान हुए। उन्होंने अपने जीवन को मानव जाति के उद्धार के लिए समर्पित किया और उन्होंने मानव जाति के उद्धार के काम को पूरा किया और वे मर गए और उन्हें कब्र में दफन किया गया। और वो एक चट्टान में खोदी गई बड़ी कब्र थी और उस कब्र में उसको यीशु मसीह को रख दिए और उस कब्र के द्वार पर एक बहुत बड़ा पत्थर लुढ़का दिया गया और उस पत्थर के ऊपर रोमी सरकार की मोहर लगा दी गई और साथ ही में उस कब्र की पहरेदारी की जा रही थी। और शैतान ने यह सोचा कि प्रभु यीशु मसीह का खेल अब खत्म हो चुका है और वो सोच रहा था कि अब तो कुछ नहीं हो सकता, क्योंकि उस पर रोमी सरकार की मोहर लगा दी गई और पहरेदारों के द्वारा उसकी जो है रखवाली हो रही है। लेकिन आज ये सप्ताह के पहले दिन भोर को ही कुछ महिलाएं प्रभु यीशु मसीह की जो सेवा करती थी, प्रभु यीशु मसीह के साथ जो रहती थी, प्रभु यीशु मसीह के वचनों के पालन करने वाली थी, और आज ये सुबह के समय प्रभु यीशु मसीह के सारे उन वचनों को भूल चुकी हैं जो उन्होंने अपने जी उठने के बारे में कहा था। लेकिन आज वो प्रभु की सेवा करने आ रही हैं कि प्रभु के मृत शरीर पर वे सुगंधित द्रव्य को लगाएंगे। लेकिन अभी उनके सामने समस्या ये है, वे आपस में बातचीत कर रही हैं, हमारे लिए कब्र के द्वार से पत्थर कौन हटाएगा। प्यारो, आज हमारे जीवन में एक समस्या हो सकती है, एक बड़े पत्थर के समान समस्याएं आपके जीवन में, हमारे जीवन में पाई जा सकती हैं। और हम सोचते होंगे कि आज हमारे लिए पत्थर कौन हटाएगा। प्यारो, जबकि हम सभी जान रहे हैं, चारों तरफ हम देख रहे हैं, आज चर्चेस बंद हैं, बिल्डिंगें बंद हैं, स्कूल कॉलेजेस बंद हैं, ट्रेन बंद है, हवाई यात्रा बंद है, कल कारखाने बंद हो रहे हैं, हैं रोजगार लोगों का बंद हो गया है।
कोरोना महामारी के चलते बहुत भयानक परिस्थिति हमारे देश की हो चुकी है। आज लोगों के जीवन में एक समस्या है, एक क्वेश्चन मार्क है, हमारे जीवन के लिए क्या होगा। आज आप बीमारी में पड़े होंगे, आज आप जो है संकट में पड़े होंगे, बेरोजगारी में पड़े होंगे, आज आप खाने के लिए परेशान हो रहे होंगे। लेकिन प्यारो, आपके सामने एक बड़ा सवाल ये होगा, हमारे लिए पत्थर कौन हटाएगा? आज हमारे जीवन की समस्या रूपी पत्थरों को कौन हटाने वाला है? लेकिन प्यारो, हम परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं कि जब ये स्त्रियां जब वहां पहुंची और लिखा है यहाँ चौथे वच-, वचन में, जब उन्होंने आंख उठाई तो देखा कि पत्थर लुढ़का हुआ है। परमेश्वर का धन्यवाद हो। प्यारो, अपने आंखों को हमें उठाने की आवश्यकता है। हम जब आंखों को उठाएंगे, परमेश्वर की ओर अपने आंखों को जब हम लगाएंगे, हमारे सामने से हमारे समस्या रूपी पत्थरों का हटाना परमेश्वर की ओर से होगा। प्रभु यीशु मसीह मृतकों में से जी उठा है। आज प्रभु यीशु मसीह मृतकों में से जी उठा और ये पत्थर प्रभु यीशु मसीह को कब्र के अंदर से बाहर लाने के लिए नहीं हटाया गया। लेकिन प्यारे भाई बहनों, यह पत्थर इसलिए हटाया गया कि ये बहनें, ये व्यक्ति, प्रभु के चेले उस कब्र के अंदर जा करके देख सकें जहां यीशु मसीह मृत पड़ा हुआ था, जिसके शरीर को वहां रखा गया था। आज वो वहां नहीं है, परंतु वो वहां से आज बाहर निकल चुका है। प्रभु यीशु मसीह को कब्र के अंदर से बाहर निकलने के लिए पत्थर नहीं हटाया गया, लेकिन इनको वहां जा करके अपने विश्वास की परख को पूरा करने के लिए पत्थर हटाया गया था। यीशु मसीह तो बंद दरवाजों में, जब ये चेले यहूदियों के डर के मारे जब बंद थे, प्रभु यीशु मसीह बंद दरवाजे के अंदर जाके उनसे कहता है, तुम्हें शांति मिले। प्यारो परमेश्वर का हम धन्यवाद करते हैं। वह अद्भुत काम करने वाला परमेश्वर है। वो कहता है प्र-, प्रकाशित वाक्य के पहले अध्याय उसके अठारह वचन में यहाँ इस प्रकार प्रभु यीशु मसीह कह रहा है, और वहाँ जो है लिखा हुआ है, देख, वो कहता है, देख मैं मर गया था और अब देख मैं युगानुयुग जीवता हूँ और मृत्यु और अधोलोक की कुंजियां मेरे पास है। प्यारो, हमारा प्रभु यीशु मसीह हमारे पापों के लिए वो मरा, हमारे श्रापों से हमें छुड़ाने के लिए मरा, हमारे बीमारियों से, हमारे जीवन के हर एक बंधनों से हमें छुड़ाने के लिए वो मरा। लेकिन वो कहता है मैं मर गया था, लेकिन अब देख मैं जीवता हूँ। और वो हमारा परमेश्वर जो प्रभु यीशु मसीह को, यही एक ऐसी चीज है, एक यही ऐसी बात है जो अन्य लोगों से अलग करती है। प्यारो, जितने महापुरुष आए, योद्धा आए, बड़े बड़े सूरमा लोग आए, बड़े बड़े राजा महाराजा आए, लोगों के द्वारा अपने आप को पुजवाने वाले लोग आए, उन सबों से जो हमारे प्रभु यीशु मसीह को अलग करने वाली बात है वो यही है कि सब मर गए, सबकी कब्रें समाधियां आज बंद पड़ी हैं, लेकिन हमारे प्रभु यीशु मसीह की कब्र जो है वो खुली हुई है। हालेलुया। हमारा परमेश्वर अद्भुत काम करने वाला है। आज आप सोचते होंगे आपके जीवन में कौन है जो पत्थरों को हटाने वाला है। आप सोचते होंगे कौन है जो आपके जीवन की समस्याओं का समाधान करने वाला है। आज आप लॉकडाउन में पड़े हैं, आज आप इस प्रकार ऐसे बंधन में पड़े हैं। लॉकडाउन के समय जब चारों ओर कोरोना का जो प्रभाव भयानक रीति से फैल रहा है, दुनिया में लोग जो है काल के गाल में समाते चले जा रहे हैं, लोग अकाल मृत्यु मरते चले जा रहे हैं। आज हम और आप लॉकडाउन में पड़े हैं, हमारे लिए क्या हो सकता है ऐसे आप सोचते होंगे प्यारों। हमारे लिए कौन है ऐसे समय में, हमारे लिए कौन काम करेगा? लेकिन प्यारों, हम परमेश्वर के वचन में आपको एक बात को दिखलाने के लिए चाहते हैं। उत्पत्ति की पुस्तक उसका 41 अध्याय और उसके 14 वचन को मैं आपके सामने रखने के लिए चाहता हूं। यहाँ एक बहुत ही सुंदर एक उदाहरण है ऐसे लॉकडाउन के अंदर में, जब वो यूसुफ के बारे में लिखा हुआ है कि यूसुफ जो है पोतीपर की पत्नी के द्वारा जो है झूठे आरोप को लगा करके उसको जेल में डलवा दिया गया और कई साल से वो जेल में बंद है। कोई आशा नहीं है उसके पास बाहर निकलने के लिए, कोई आशा नहीं है, कोई उम्मीद नहीं है, कहीं से कोई रोशनी नहीं है। लेकिन अचानक परमेश्वर जिसके ऊपर इसका भरोसा था इसके लिए कार्य कर रहा है। और वो क्या कार्य कर रहा है, देखिए यहां लिखा है, तब फिरौन ने यूसुफ को बुलवा भेजा और वो झटपट बंदीगृह से बाहर निकाला गया और बाल बनवाकर और वस्त्र बदलकर फिरौन के सामने आया। प्यारो, लॉकडाउन में वो बंद है, है ना, वो जेल में बंद है और उसके जीवन में जो है इतना निराशा की बातें आ गई, उसके जीवन में एक अकेलापन की बातें आ गई और वो आज देख रहे हैं कि उसके बाल बढ़े हुए हैं, दाढ़ियां बढ़ चुकी हैं, कपड़े बदले नहीं गए। लेकिन आज जब परमेश्वर ने उसके जीवन में कार्य किया, वो राजा के सामने पहुंचाया गया, उसके दाढ़ी बनाई गई, बाल बनाए गए, उसके वस्त्र बदले गए। अभी हम लोग जैसा समाचार सुन रहे थे कि जो हम उमर अब्दुल्ला कश्मीर के जो पूर्व मुख्यमंत्री थे, वो उनको जब लॉकडाउन किया गया, उनको जब नज़रबंद किया गया, जब उनको छोड़ा गया तो उनकी दाढ़ियाँ बढ़ी हुई थी, उनके बाल बढ़े हुए थे, हैं। वैसे ही यूसुफ के जीवन में भी हम देख पाते हैं। लेकिन आज जब वो राजा के सामने खड़ा हुआ, परमेश्वर ने उसको एक बहुत बड़े उद्देश्य के लिए उसको बाहर निकाला। प्यारो, वो देश में जो समस्या आने वाली, जो अकाल आने वाला था, उस अकाल में लोगों को भोजन खिलाने वाला, उस अकाल में लोगों के जीवनों को बचाने वाला वो बना। प्यारो, आपके जीवन में, हमारे जीवन में परमेश्वर एक ऐसा काम करने के लिए चाहता है। आज आपको छुड़ाना चाहता है इस लॉकडाउन से। जब वो आपको बाहर निकालेगा, आपके जीवन में प्यारो एक बड़ा काम परमेश्वर चाहता है कि आपके द्वारा होने पाए। परमेश्वर पर भरोसा रखें, उसकी ओर अपने मन को लगाएं। पौलुस और सिलास प्रेरितों काम सोलह अध्याय में हम देखते हैं, वे मारे गए, उनको जो है कि घायल किया गया, उनको बेतों से मारा गया और उनके हाथ और पांव को काठ में ठोक के लहूलुहान करके उनको जेल में बंद कर दिया गया। रात के समय प्यारो वो दर्द में थे, तड़प रहे थे, शारीरिक और मानसिक रूप से वो टूटे हुए थे, लेकिन उनकी आंखें परमेश्वर की ओर लगी थी। वे आराधना कर रहे थे, प्रभु की स्तुति कर रहे थे। ऐसे समय में जब वो लॉकडाउन में थे, जेल में थे, बंद थे, आधा आधी रात में परमेश्वर ने वहां अद्भुत काम किया, उनको छुड़ाया, छुटकारा दिया, नींव हिल गई, उनके बंधन टूट गए और वहां उनके घावों को दरोगा ने धोया। और एक बड़ा काम उनके द्वारा परमेश्वर ने किया कि उस दरोगा और उसके पूरे परिवार को प्रभु ने बचा लिया। प्यारो, आज आपकी हालत क्या है? आप सोचते होंगे हम क्या कर सकते हैं, हमारे सामने समस्या है, परेशानियां हैं, हम आज इस हालत में हैं कि हम दर्द में, अपने दर्द में हम हैं, हम अपने तकलीफ में हैं, हम अपने समस्या में हैं, हम किसी के लिए क्या कर सकते हैं। प्रभु पर भरोसा रखिए, प्रभु के ऊपर अपने ध्यान को लगाइए, अपनी आंखों को ऊपर उठाइए। जब ये मरियम और ये महिलाओं ने जब अपनी आंखें उठाई, देखा उनका पत्थर हट चुका था। प्यारो, आज आपके लिए परमेश्वर कार्य करना चाहता है। एक और व्यक्ति को मैं दिखा करके अंत करने के लिए चाहूँगा, मैं दिखलाने के लिए चाहता हूँ प्र-, प्र-, प्रकाशित वाक्य में मैं, हम लोग जानते हैं कि यूहन्ना, जिसको प्रभु यीशु मसीह बेहद प्यार करता था, यीशु मसीह का चेला, जब उसको राजा ने खौलते हुए तेल में उसको डुबा दिया, वहां भी वो नहीं मरा। उसको जो है पतमस नामक टापू में उसको भेज दिया, वो क्वारंटाइन कर दिया गया, अकेला कर दिया गया। प्यारो, आज आपकी स्थिति हो सकती है आप क्वारंटाइन में होंगे, हो सकता है आप अपनों से अलग होंगे, हो सकता है आप शारीरिक वेदना में होंगे, आप हृदय के गहराई में टूटे हुए हालत में होंगे, आप मानसिक रूप से आप अकेलापन महसूस कर रहे होंगे। लेकिन बाइबल बतलाती है, यूहन्ना कहता है, मैं प्रभु के दिन आत्मा में आ गया। प्रभु का दिन क्या है? आज सप्ताह का पहला दिन, आज पुनरुत्थान का दिन, आज जो है संडे, आज जो है ये हमारे प्रभु यीशु मसीह का दिन है, उसका पुत्र का दिन है। और आज के दिन वो आत्मा में आ गया और उसको प्रकाशन मिला, कलीसियाओं के लिए प्रकाशन मिला, देश और दुनिया के लिए प्रकाशन मिला। आज हम और आप जो पढ़ते हैं प्रकाशित वाक्य, ये उसी यूहन्ना के द्वारा जब वो क्वारंटाइन किया गया, अकेले में था, उसको अकेले में डाल दिया, काला पानी में डाल दिया, लेकिन वहां वो जरूर निराशा में था, जरूर उसके जीवन में कोई आशा नहीं थी, लेकिन वहां भी वो परमेश्वर की ओर अपने मन को लगाया, अपनी आंख को ऊपर उठाया और प्रभु ने वहां उसको प्रकाशन दिया। मेरे प्यारे भाई और बहनों, आज आप क्वारंटाइन में हो सकते हैं, अकेलेपन में हो सकते हैं, आप लॉकडाउन की स्थिति में हो सकते हैं, आज आप निराशा में हो सकते हैं, आप सोचते होंगे हमारे लिए कौन है, हमारे लिए कौन काम करेगा, लेकिन आज इस पुनरुत्थान दिवस के और अवसर पर मैं आपको एक आश्वासन देना चाहता हूं, हमारा प्रभु यीशु मसीह जी उठा है। प्यारे भाई बहनों, हम अकेले नहीं हैं। अपने मन को प्रभु की ओर लगाएं, अपनी आंखों को प्रभु की ओर लगाएं। आज प्रभु आपके जीवन में कार्य करेगा, आपको छुटकारा देगा। आप बीमारी रूपी समस्या में होंगे, आप जो है कि गरीबी बेरोजगारी की समस्या में होंगे, खाने के लिए आप सोचते होंगे हमारे परिवार बाल बच्चों के लिए कौन करेगा। सब कुछ जब बंद है, वहाँ प्रभु काम करने की ताकत रखता है। हमारा प्रभु यीशु मसीह वो जी उठा है। वो कहता है देख मैं जीवता हूँ, युगानुयुग जीवता हूँ। परमेश्वर हमारी सहायता करने पाए। आपको परमेश्वर अपने महिमा के लिए इस्तेमाल करे। आपको लोगों के लिए, आ, जैसे पौलु, अ, प-, ये, अ, यूसुफ को परमेश्वर ने छुटकारा दे करके देश के लिए इस्तेमाल किया। पौलुस और सिलास को प्रभु ने छुटकारा दे करके एक घराने को, जेलर के घराने को उद्धार पाने के लिए इस्तेमाल किया। यूहन्ना को क्वारंटाइन में रहते हुए कलीसियाओं के लिए, देश और दुनिया के लिए आशीष का कारण बनने के लिए इस्तेमाल किया। आज आपको भी प्यारो प्रभु इस्तेमाल करने के लिए चाहता है। इस पुनरुत्थान दिवस के दिन अपने मन को प्रभु की ओर लगाएं, अपनी आंखों को प्रभु की ओर लगाएं। प्रभु हमारी सहायता करने पाए, वो हमारे साथ है, वो हमें छुड़ा के अपने महिमा को प्रकट करेगा। आइए हम अपनी आंखों को बंद करें, हम प्रार्थना करेंगे। दयालु पिता, हम प्रार्थना करते हैं आज इस पुनरुत्थान के दिन, पन-, पुनरुत्थान दिवस के दिन प्रभु आपके मृत्युंजय की सामर्थ हमारे प्रिय लोग जिस जो इस वचन को सुन रहे हैं, हम प्रार्थना करते हैं इनके जीवनों में कार्य करने पाए। ये अकेलेपन से आजाद होकर प्रभु अपने निराशाओं से ऊपर उठ करके अपनी आंखों को तेरी ओर लगाने पाए और तेरे सामर्थ को प्राप्त करके लोगों के लिए आशीष का कारण बनने पाए। एक एक को आशीष दे, इस्तेमाल कर, यीशु के नाम में, आमीन। परमेश्वर आप सबको आशीष दे। Thank you.